सो वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल GUSAIN SIR में। तो बच्चों आज हम करने वाले हैं class9 physics और टॉपिक हमारा होगा न्यूमेरिकल्स। मैं आपका स्टार्टिंग से करा रहा हूँ आपका सिंपल न्यूमेरिकल, then हम लेवल थोड़ा थोड़ा बढ़ाते चलेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखते हुए चलना है न्यूमेरिकल, ठीक। चलो पहले मैं क्या बोला है, mass of a body is 6 K G is given to you, mass आपको गिवन है, तो पूछ के रहे हैं व्हाट इज इट्स वेट, तो वेट कितना होगा बच्चों। लास्ट वीडियो में या हम बोलूँ, मैं बोलूँ आपको कि इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में, इंट्रोडक्शन वाली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी कि वेट और फोर्स सेम है आपका। मीन्स वेट की जो यूनिट लिखने वाले हो वो क्या लिखोगे, न्यूटन, ठीक है। जिन्होंने नहीं देखा है आपको वीडियो में शो रहा होगा, क्लिक करो और जरूर देखो, आपकी बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी बच्चों और आपको मजा जरूर आएगा, ठीक है। चलो तो पहला तो सिंपल से आपका, हमें वेट कैलकुलेट करना है। So weight of a body can be calculate by using the formula. कौन सा फॉर्मूला होगा, W is equal to M G, ठीक है बच्चों। तो ठीक है भाई, mass of body is given to you, mass of a body, तो mass of a body is given to you that is 6 K G, ठीक है, and G that is acceleration, acceleration due to gravity. So acceleration due to gravity normally आपको पता है 9.8 होती है अर्थ में, ठीक है, but for the calculation purpose, ठीक है, but for the calculation purpose we will take 10 metre per second square, ठीक है। 9 पॉइंट होती है आपकी, ठीक है, हम 9.8 लेते हैं, बट फॉर द कैलकुलेशन हम 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर लेंगे, ठीक है बच्चों। चलो तो अब रख लेते हैं भाई weight that is M into G, तो वैल्यूज पुट कर दो। मास कितना है 6, ग्रेविटी 10, तो वेट कितना हो जाएगा, so weight of a body is 60 newton. बच्चों जो वेट होता है वो फोर्स है, आपका जितना वेट है उतना आप अर्थ में फोर्स लगा रहे हो, क्लियर है। तो यानी कि वेट आपकी एक तरह से फोर्स होती है बच्चों। बच्चों अब कर लेते हैं सेकंड क्वेश्चन, ठीक है, सिंपल सा है। अगेन देखो, what is the mass of an object whose weight is 15 newton. Again ध्यान रखना है वेट क्या होती है, फोर्स होती है आपकी, इसलिए यूनिट न्यूटन, ठीक है। चलो solution, again the same formula भाई, weight is given to you, weight is 50 newton है आपका, ठीक है। हमें मास निकालना है, तो मास हमें नहीं पता, ठीक है। Again acceleration due to gravity, ठीक है बच्चों। नॉर्मली आपको एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आप जो बाई 10 ही देते हो, लेकिन अगर बाई चांस क्वेश्चन में लिख दिया कि 9.8 लेनी है तो फिर 9.8 से ही करना है सॉल्व, ठीक है। हम यहाँ पे 10 ले रहे हैं, अगेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अगर 9.8 बोला तो 9.8 ही लोगे फिर। Again use the same formula, M G, weight हमें पता है that is 50, मास नहीं पता, जी हमें पता है 10, तो मास कितना हो जाएगा 50 अपॉन 10, तो मास सीधा सीधा आ गया आपका 5 किलोग्राम, ठीक है। सिंपल सिंपल क्वेश्चन के बाद फिर हम थोड़े से अच्छे क्वेश्चन में भी आएंगे, ठीक है। तो पहले ये चीज़ क्लियर करनी है आपको, ठीक है। और मेन पॉइंट है वेट और फोर्स सेम होते। होप सो आपको क्वेश्चन समझ आ रहे हो, और समझ आ रहे हैं तो लाइक जरूर करना है बच्चों। साथ ही साथ कोई डाउट हो, सजेशन हो या समझ नहीं आ रहा हो तो भी कमेंट करना है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। तो a man weight 600 newton on earth, तो एक आदमी का वेट यानी कि फोर्स, इसलिए न्यूटन है unit. What is his mass, तो उसका मास पूछा गया है। If he were taken to the moon his weight will be, तो यानी कि मून पे लेके जा रहे हैं तो मास नहीं बदलेगा, इसलिए पहले मास निकाल लेते हैं। So weight of a man, ठीक है, ऑन अर्थ लिख लेते हैं। तो आपको दे रखा है that is 600 Newton, ठीक है। Now mass, mass of a man on earth, ये हमें नहीं पता, ठीक है। And acceleration, acceleration due to gravity, तो यहाँ पे हमें दे नहीं रखा है, इसलिए for calculation we will take 10 metre per second square. Reason मैं आपको बता चुका हूँ, to make the calculation simple, ठीक, और कोई रीजन नहीं है। तो फॉर्मूला हम कौन सा यूज करेंगे, W is equal to M G, ठीक है। तो वेट हमें दे रखा है that is 600, मास नहीं पता, जी 10 है, तो मास कितना निकल आया 60 के जी। अब इस आदमी को हम मून पे लेके गए तो इसका मास 60 ही रहेगा, है ना। मैंने एग्जाम्पल भी दिया था आपको क्या कि भाई अगर आपका फॉर एन एग्जाम्पल कि आपकी बॉडी में 206 हड्डियाँ हैं तो मून पे लेके जाएंगे तो 200 थोड़ी बचेंगी, है ना, कि भाई एक हाथ की हड्डी कम हो गई, एक फिंगर की कम हो गई, पैर की कम हो गई, ऐसा नहीं होगा। तो हड्डियाँ तो उतनी ही रहेंगी, बदलेगा क्या, ग्रेविटी, ठीक है, ग्रेविटी बदलेगी आपकी। चलो तो भाई हमने निकाल दिया mass of a man. If he were taken to the moon his weight will be, तो देखो वेट बदल गया आपका, ठीक है, वहाँ पे यानी कि जो मून पे फोर्स लग रही है वो बदल गई आपकी। चलो What is his mass on the moon? तो मास नहीं बदलेगा आपका, मास तो सेम ही रहेगा, इसलिए हम निकाल चुके हैं। ठीक है, यहाँ पे मास इसलिए नहीं दिया है, मास आपका throughout the universe same रहता है। ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं रखना आपको कि mass throughout the universe same है। तो मास तो भाई 60 केजी रहने वाला है। ठीक, चलो हमें निकालना है acceleration due to gravity on moon. Moon पे कितनी होगी ग्रेविटी, ये निकालना है। ठीक है, तो ठीक है भाई, weight, weight of a man on moon, तो मून पे आपको दे रखा है वेट that is 100 Newton. ठीक है, 100 न्यूटन आपको वेट दे रखा है। तो ठीक है, मास की बात करें तो mass of a man on moon, तो मास मैं आपको बता चुका हूं वो नहीं बदलता है throughout the universe, hence it is 60 KG. ठीक है, जी हमें मून की नहीं पता। ठीक, again we will use the same formula, W is equal to M G. तो वेट हमें पता है that is 100, मास हमें पता है that is 60, तो ग्रेविटी हमें नहीं पता, कैलकुलेट कर लेंगे। तो G is equal to 100 upon 60। ठीक है, तो इसे अगर हम सॉल्व करें तो जी आ जाएगा आपका, तो ये आ जाएगा थ्री वन जा थ्री, टू बचेगा, 1.6 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, चाहे आप सिक्स सिक्स लिख लो, चलो 1.66 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। क्लियर है ना? सिंपल सा न्यूमेरिकल आपका। इसी तरह से छोटे छोटे न्यूमेरिकल आपके आते हैं, बस कंसेप्ट थोड़ा सा ध्यान रखना है, बाकी कोई गलती नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम और न्यूमेरिकल भी।